हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज है 30 नवंबर और आज आपका दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के फ़र्स्ट शिफ्ट का पेपर समाप्त हो चुका है। फ़र्स्ट शिफ्ट के पेपर में पूछे गए जो रियल प्रश्न आपसे पूछे गए थे वो सारे प्रश्न आ चुके हैं मेरे पास, तो पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा। और बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, तो जिनका आगे एग्जाम है पूरा वीडियो एंड तक देखा कीजिए एनालिसिस का, क्योंकि आपके शिफ्ट में ये क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं। और वीडियो को जितने भी दोस्त देख रहे हो सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि सारे के सारे प्यारे दोस्त एक बार वीडियो को लाइक कर दें, तो सभी एक बार लाइक बटन दबाइए और जितना हो सके वीडियो को दोस्तों तक पहुंचाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे कि आपको दिल्ली पुलिस के हर शिफ्ट का एनालिसिस ऐसे ही देखने को मिले। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, रिपीटेड सवाल है, प्रीवियस ईयर में बार बार एग्जाम में आया हुआ भी है। पानीपत की पहली लड़ाई बाबर और किसके मध्य हुआ था, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो पानीपत का जो पहला युद्ध हुआ था ये 1526 में हुआ था पानीपत के मैदान में, और ये दोस्तों बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ा गया था। इस युद्ध में बाबर की जीत हुई थी, इब्राहिम लोदी मारा गया था और बाबर ने युद्ध जीतकर 1526 में जो है भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना भी की थी, ठीक है। और जो सेकंड वॉर हुआ था पानीपत का वो हुआ था 1556 में। ये दोस्तों हुआ था अकबर और हेमू के बीच में, ठीक है। 1556 में ये लड़ा गया था दूसरा युद्ध अकबर और हेमू के बीच में। इस युद्ध में अकबर की जीत हुई थी। जो तीसरा युद्ध हुआ था और वो आखिरी युद्ध था पानीपत का, 1761 में लड़ा गया था। ये दोस्तों मराठों और अफगानियों के बीच में हुआ था, जिसमें अफगानियों का नेतृत्व किया था अहमद शाह अब्दाली ने, और इस युद्ध में अफगानियों की जीत हुई थी, ठीक है। तो ये तीन युद्ध थे पानीपत के जो कि मैंने आपको बता दिए हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो ये भी प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चन है। इस एग्जाम में आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं। रामकृष्ण मिशन का जो फॉर्मेशन किया गया था वो स्वामी विवेकानंद जी ने किया था और अठारह सौ संतानवे में किया था, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था कि राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक जो दंती दुर्ग के चाचा कौन थे जो उनके उत्तर उत्तराधिकारी बने थे। देखिए राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक थे दंती दुर्ग, ये तो आपको पता होगा। अब दंती दुर्ग के चाचा का नाम पूछा गया था जो कि बाद में जाके राष्ट्रकूट वंश में दंती दुर्ग के उत्तराधिकारी बने थे, वो थे कृष्ण प्रथम, ठीक है। कृष्ण प्रथम थे दंती दुर्ग के चाचा, तो वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आया था 2011 की जनगणना के अनुसार महिलाओं की साक्षरता दर पुरुषों की साक्षरता के अनुसार कितना जो है वो है। तो देखिए अनुसार आपसे पूछा था कि ज़्यादा है या कम है, तो 2011 की जनगणना के अनुसार ओवरऑल जो हमारा लिटरेसी रेट है भारत का वो 74.04% है, जिसमें पुरुषों का है 82.14 और महिलाओं का है 65.46। तो देखिए जो पुरुषों का साक्षरता दर है वो महिलाओं से ज़्यादा है, तो हमसे पूछा था महिलाओं का साक्षरता दर ज़्यादा है या कम है, तो कम होगा, तो कम आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आया था, पोपीर जो है वो किस राज्य का लोक नृत्य है? देखिए जो पोपीर है ना, ये अरुणाचल प्रदेश का एक लोक नृत्य है, तो अरुणाचल प्रदेश आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन आया था कि भजन सोपोरी का जो संबंध है वो किस वाद्य यंत्र से है? भजन सोपोरी का जो संबंध है ना, संतूर वाद्य यंत्र से है, तो संतूर आपका राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन पूछा गया था एफडीआई जो है, एफडीआई में आई का मतलब पूछा गया था, रिपीटेड सवाल है, सेकंड बार पूछा जा रहा है एफडीआई का फुल फॉर्म। तो देखिए एफडीआई का फुल फॉर्म होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, जिसमें हमने सिर्फ आई का मतलब बताना था, तो आई का मतलब हो जाएगा इन्वेस्टमेंट, ठीक है, तो इन्वेस्टमेंट आपका राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन था कि मिहिर सेन ने पांच सागर कब पार किया था? तो देखिए मिहिर सेन ने पांच सागर को पार किया था 1966 में, तो 1966 ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आया था लाई हरोबा त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? ये वाला क्वेश्चन भी Delhi Police exam में रिपीट हो रहा है, इसलिए बोलता हूँ जिनका आगे एग्जाम बाकी है पूरा एनालिसिस वीडियो एंड तक देखा कीजिए, बीच में स्किप मत किया कीजिए कोई भी क्वेश्चन को, क्योंकि क्वेश्चन आपके रिपीट हो रहे हैं हर शिफ्ट टू शिफ्ट, ठीक है। लाई हरोबा जो त्यौहार है ये मणिपुर में मनाया जाता है, तो मणिपुर आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन ईमेल का भी फुल फॉर्म पूछा गया था, तो दो फुल फॉर्म पूछे गए हैं, एफडीआई का और ईमेल का। ईमेल का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ के रचनाकार कौन है? ये वाला क्वेश्चन भी रिपीट हो रहा है इस एग्जाम में। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ के रचनाकार हैं महात्मा गांधी, तो महात्मा गांधी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले जितने भी दोस्त वीडियो को देख चुके हैं अभी तक और आपने लाइक नहीं कर रखा है, तो आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप लाइक करें, जिससे कि नेक्स्ट टाइम और अच्छा वीडियो मैं लेकर आऊँ। तो लाइक करेंगे एक बार सभी के सभी, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने में आपका कुछ भी नहीं लगता, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है, पर इससे हमारी बहुत हेल्प होती है। तो सभी एक बार सब्सक्राइब करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सरदार भगत सिंह के साथी कौन थे जिन्होंने ब्रिटिश असेंबली में बम फेंका था? ये वाला क्वेश्चन भी Delhi Police में इस बार सेकंड टाइम पूछा जा रहा है, पहले भी एक बार आ चुका है। तो बटुकेश्वर दत्त जो हैं वो साथी थे जिन्होंने ब्रिटिश असेंबली में बम फेंका था भगत सिंह के साथ मिलके, तो बटुकेश्वर दत्त आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आया था कि साइमन कमीशन आने से पहले उसका बहिष्कार कहाँ से किया गया? तो साइमन कमीशन आने से पहले ही उसका बहिष्कार हो चुका था मद्रास में 1927 में, तो मद्रास आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन आया था कि कैलाश मंदिर का निर्माण किस पत्थर से किया गया था? देखिए जो कैलाश मंदिर है ना, इसका निर्माण एक ही पहाड़ को काट कर किया गया था, और वो जो पत्थर था ना उसका नाम है बेसाल्ट चट्टान, तो बेसाल्ट चट्टान आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में।
अगला क्वेश्चन आया था कि धर्म के शिक्षा पर प्रतिबंध का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? धर्म के शिक्षा पर प्रतिबंध का जो प्रावधान है वो संविधान के अनुच्छेद 28 में है, तो अनुच्छेद 28 आपका राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन पूछा गया, सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार किसके अंतर्गत आता है? जो सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार है वो संसद के अंतर्गत आता है और ये जो है ना क्षेत्राधिकार जो है वो सर्वोच्च न्यायालय का, वो आपको वर्णित किया गया है अनुच्छेद 131 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत का जो सामान व्यापार है वो सामान व्यापार के लिए विदेश कैसे भेजा जाता है? तो इसका सबसे जो आसान जो रास्ता होता है वो समुद्र के द्वारा होता है। तो ऑप्शन में अगर समुद्र मार्ग दिया होगा तो आपका वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था कि भारत की अंतिम पंचवर्षीय योजना कौन सी थी जो समाप्त कर दी गई है? ये जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना है ना, इससे तीन से चार बार क्वेश्चन आ चुके हैं Delhi Police में, और ओवरऑल जो पंचवर्षीय योजना जो टॉपिक है उससे भी Delhi Police में बार बार क्वेश्चन आ रहे हैं, तो ये टॉपिक आपको जरूर कवर करना है। भारत की जो अंतिम पंचवर्षीय योजना थी वो बारहवीं थी, जो कि 2012 से 2017 तक थी, और ये भारत की अंतिम योजना थी, इसके बाद कोई भी योजना नहीं आई। अगला क्वेश्चन था फीफा वर्ल्ड कप 2022 की विजेता टीम, अगर पुरुष का पूछा होगा तो अर्जेंटीना है, अगर वुमेन्स का पूछा होगा तो आपका जो women's FIFA world cup champion बनी थी वो स्पेन थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम कब हुआ? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, ठीक है। एक यहाँ पे ये अधूरा क्वेश्चन है, जल कैसा होता है, जिनको अच्छे से याद है ये क्वेश्चन एक बार कमेंट कर देंगे। तो इतने ही क्वेश्चन मिले हैं, जिनको और क्वेश्चन याद हैं कमेंट करेंगे। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को एंड करने से पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाइएगा। मैं मिलूंगा आपसे सेकंड शिफ्ट में। जय हिंद, जय भारत।